Hello everyone, welcome to my YouTube channel literatureship. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे the summary of a famous poem To a Skylark which was written by pbshelley. ये कंप्लीट की थी उन्होंने जून 1820 में और इसको पब्लिश किया था उनके लिरिकल ड्रामा प्रोमीथियस अनबाउंड के साथ। इस पोएम में है 21 स्टेंजाज और कीट्स, अ, की ode to Nightingale and Shelley की ओड टू अ skylark, ये दोनों ही जो पोएम्स हैं, ये दोनों ही जो ओड्स हैं, are the two glories of English literature. So line by line इसकी मैं आपको समरी करवाऊंगी, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। इस स्टेंजा में जो पोएट है वो फर्स्ट ऑफ ऑल बर्ड को विश कर रहा है। जैसे हम किसी को मिलते हैं तो हम नमस्ते, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग कुछ भी विश करते हैं ना, तो वो बर्ड को विश कर रहा है। skylark जो है एक बर्ड है और उसको ब्लाइथ स्पिरिट कह के उसने बुलाया है। ब्लाइथ स्पिरिट का मतलब है, ब्लाइथ का मतलब होता है चीयरफुल, केयर फ्री, खुश मिजाज जो पर्सन होते हैं, और स्पिरिट मतलब होगी रूह, कि तुम जो हो एक, अ, चीयरफुल स्पिरिट हो, मैं तुम्हें विश करता हूँ। Bird, bird दो नेवर बर्ड, कि तुम एक बर्ड तो कभी भी नहीं थी, तुम हेवन से या उसके आसपास से यहाँ आई हो, तुम्हारा जो हार्ट है बिल्कुल पवित्रता से भरा हुआ है और तुम्हारा जो सॉन्ग है, जो तुम सॉन्ग गाती हो, उसके लिए तुम्हें कुछ भी जो है अनप्रीमेडिटेटेड, मतलब कि तुम्हें पहले से कुछ भी प्ल-, प्लानिंग नहीं करनी पड़ती है, कोई कोशिश नहीं करनी पड़ती है, तुम्हारा जो गीत है वो ऐसे ही गाने में मधुर लगता है। सेकेंड स्टैंजा में जो पोएट है वो कह रहा है हायर स्टिल एंड हायर, कि तुम उड़ती ही जा रही हो, तुम ऊंची ऊंची उड़ानें जो हैं भरती जा रही हो। फ्रॉम द अर्थ दाउ स्प्रिंगेस्ट, कि अर्थ से तुम स्टार्ट हुई और इतनी ऊपर तक तुम उड़ती जा रही हो। Like a cloud of fire, कि जैसे आग लगने के बाद जो बादल सा बन जाता है धुएं का, वैसे ही तुम ऊपर की ऊपर उड़ती जा रही हो। द ब्लू डीप दाउ विंगेस्ट, कि जो ब्लू डीप, यहाँ पर ब्लू डीप का मतलब है, अ, बा-, अ, बादलों से, कि बादलों में तुम ऊंची उड़ान भर रही हो। And singing still those soar and soaring ever singest, singing करते हुए तुम उड़ रही हो और उड़ते हुए तुम सिंगिंग कर रही हो। मीन्स देखो यहाँ पर केयर फ्री उसको स्पिरिट बोला था ना, ब्लाइथ स्पिरिट बोला था, तो वो इस स्टेटमेंट से बिल्कुल क्लियर है कि उड़ते हुए वो गाना गा रही है और गाना गाते हुए वो उड़ रही है, तो वो कितनी केयर फ्री स्पिरिट है कि अपना काम कर रही है, उड़ रही है और साथ में, अ, मज़े कर रही है और साथ में सिंगिंग भी कर रही है, अपनी जो लाइफ है उसको पूरे से एंजॉय कर रही है, अपनी, अ, उड़ान को वो एंजॉय कर रही है। स्टैंजा नंबर 3 में पोएट कह रहा है कि in the golden lightning of the sunken sun, कि डूबते हुए सूरज की सुनहरी किरणों में, over which clouds are brightening, जिसने कि, अ, क्लाउड्स को भी बिल्कुल ब्राइट कर दिया है। Thou dost float and run, तुम उड़ती चली जा रही हो, like an unbodied joy whose race is just begun, कि तुम ऐसे उड़ रही हो जैसे तुम्हारी कोई बॉडी नहीं है, बिल्कुल फ्री सी स्पिरिट हो तुम, और ऐसे चल रही, ऐसे उड़ रही हो कि जैसे तुम्हारी रेस, जो तुम्हारी ज़िंदगी है अभी शुरू ही हुई है, तुमने पता नहीं कहाँ कहाँ तक उड़ना है। स्टैंजा नंबर 4 में पोएट कह रहा है the pale purple even melts around thy flight, पेल मतलब होता है कि जैसे बीमार होना, और पेल पर्पल इवन से यहाँ पे मतलब इवन का मतलब यहाँ पर है इवनिंग से, तो पेल पर्पल इवन का मतलब हुआ कि ढलती हुई जो शाम है उसने तुम्हारी फ़्लाइट को अब रोक दिया है। मेल्ट्स अराउंड दाई फ्लाइट मतलब कि अब इस ढलती हुई शाम में तुम उड़ना अपना जो है बंद कर दोगी। Like a star of heaven in the broad daylight, कि जैसे दिन की रोशनी में जो स्टार है वो हमें नहीं नज़र आता लेकिन वो होता वहीं पर है, वैसे ही अब तुम्हारा जो आर्ट है मतलब thou art unseen but yet I hear thy shrill delight, कि तुम मुझे दिखोगी नहीं इस ढलती हुई शाम में, लेकिन तुम्हारी जो मीठी सी मधुर सी जो आवाज़ है मैं उसको फिर भी सुन सकूँगा। स्टैंजा नंबर फाइव में जो पोएट है वो स्काई लार्क की आवाज़ को मून के साथ कंपेयर कर रहा है। Keen as are the arrows of that silver sphere. Keen मतलब होता है शार्प, तीखी, कि तुम्हारी जो आवाज़ है बहुत ही तीखी है। किसकी तरह तीखी है? Arrows of that silver sphere. Silver sphere यहाँ पर मून को कहा गया है, जो कि एक एलिट्रेशन भी है। सिल्वर स्फीयर दोनों एस से स्टार्ट हो रहे हैं तो ये एक एलिट्रेशन भी है। सिल्वर स्फीयर्स यानी कि चांदी से, सिल्वर मतलब चांदी और स्फीयर मतलब गोल आकार का, कि इस फिल्म इस मून की जो एरोज है, मून की रोशनी जो है उसकी तरह तीखी है तुम्हारी आवाज़, जिसकी लैम्प जो है, whose intense lamp narrows in the white dawn clear until we hardly see we feel that it is there. जैसे वो पिछले स्टैंजा को कम, साथ में ले रहा है कि जैसे तुम दिन के टाइम में उड़, उड़ान भरती हो और ढलती हुई शाम में तुम रुक जाती हो लेकिन तुम दिखती नहीं हो, लेकिन तुम्हारी जो आवाज़ है वो हमें सुनाई देती है, वैसे ही मून की जो है रोशनी है कि तो, अ, मून की रोशनी तुम्हारी आवाज़ की तरह है कि वो दिखती नहीं है दिन के टाइम में, लेकिन हम उसको फील कर सकते हैं। तो पोइट इस स्टैंजा में भी जो आवाज़ है स्काईलार्क की उसको मून के साथ ही कंपेयर कर रहा है। वो कह रहा है कि all the earth and air with thy voice is loud, कि सारी अर्थ में सारी हवा में तुम्हारी आवाज़ की गूंज है। As when night is bare from one lonely cloud the moon rains out her beams and heaven is overflowed, कि जैसे अकेली रात में एक लोनली क्लाउड में एक मून होता है, अपनी बीम्स जो है बौछारता है, अपनी बीम्स की बौछार करता है, अपनी रोशनी की बौछार करता है, जिससे कि जो हेवन है ओवरफ्लो हो जाता है, वैसे ही तुम्हारी आवाज़ जो है हर तरफ गूंज रही है। स्टेंजा सेवन में पोइट कह रहा है with thou art we know not, कि तुम्हारा जो आर्ट है उसके आर्ट किसको बोला है, उसकी आवाज़ को, हमें नहीं पता what is most like thee, कि उसके जैसा क्या है, यानी कि उसकी तुलना जो है किसी के साथ नहीं की जा सकती। From rainbow clouds there flow not drops so bright to see, as from thy presence showers a rain of melody, कि तुम्हारी जो आवाज़ है उसकी तुलना रेनबो के कलर्स से भी नहीं की जा सकती, उसकी तुलना कोई रेन के साथ नहीं की जा सकती, तुम्हारी जो आवाज़ है उसकी तुलना किसी भी चीज़ के साथ नहीं कर, कर, की जा सकती, that is incomparable.
Stanza number eight में जो पोइट है अब स्काईलार्क की आवाज़ को एक पोइट के साथ कंपेयर करता है। वो कहता है कि like a poet hidden in the light of thought, कि जैसे एक पोइट अपने ख्यालों में खोया रहता है और कुछ लिखता है, तुम भी बिल्कुल उसी तरह सिंगिंग हिमन्स अनबिडन। अनबिडन मतलब होता है कि कोई कमांड नहीं दी तुम्हें, कोई ऑर्डर नहीं दिया, तुम अपनी तरफ से जो हिमन्स हो, जो भजन हो वो गा रही हो। Till the world is wrought to sympathy with hopes and fears it heeded not, कि जैसे पोएट के द्वारा गाया हुआ कोई भी पोएम है वो लोगों को सिंपथी देता है, वो होप देता है ना, तो ऐसे ही तुम्हारे भी जो गाए हुए सॉन्ग्स है वो सिंपथी देते हैं, वो होप देते हैं। तो इस तरह से जो पोएट है वो स्काईलार्क को एक पोएट के साथ कंपेयर कर रहा है। स्टैंजा नाइन में पोएट जो है स्काईलार्क को एक प्रिंसेस के साथ कंपेयर करते हैं। वो कहते हैं कि like a high born maiden, high born means कि अमीर घराने में पैदा हुई, मेडन मीन्स कि कुंवारी जो कि पैलेस टावर में पैदा हुई यानी कि प्रिंसेस। वो अपनी लव लेडन सोल को, लव लेडन सोल मीन्स कि प्यार से भरी हुई जो उसकी आत्मा है उसको सूद करने के लिए, उसको शांति देने के लिए वो एक सीक्रेटली जो है म्यूज़िक गाती है, विच ओवरफ्लोज हर बावर, कि जो उसको बहुत ही शांति देता है। तो ऐसे ही जो स्काईलार्क है वो भी अपने लिए, अपनी सोल को शांत करने के लिए, पूरे वातावरण को शांत करने के लिए स्काईलार्क भी जो है गीत गाती। स्टैंजा टेन में जो पोइट है वो स्काईलार्क को एक जुगनू के साथ कंपेयर करता है। वो कहता है कि like a glow worm golden in a dell of dew, scattering unbeholden its aerial hue among the flowers and grass which screen it from the view, कि जिस तरह से एक जुगनू जो है नम घाटी में अपने जो कलर्स है, हवाई हवा में जो रंग बिखराता है, स्कैटरिंग अनबिहोल्डन का मतलब है कि बिखराता है बिना किसी के एहसान किए, कि वो अपने हवाई रंग, एरियल ह्यू हवाई रंग अपने फैलाता है बिना किसी के ऊपर एहसान किए, फ्लावर्स में, ग्रास में, उसके सिर्फ हमें रंग नज़र आते हैं, वो खुद हमें नज़र नहीं आता है। इसी तरह से जो स्काईलार्क है हर तरफ अपनी जो मीठी सी आवाज़ है, मधुर सी आवाज़ है, उसको वह फैलाती है, स्कैटर करती है, लेकिन वो भी हमें नज़र नहीं आती है। तो इस तरह से जो पोइट है वो स्काईलार्क को ग्लोवोम के साथ कंपेयर करता है।